इस वक्ता मौझूद है एनेश नाइन पर जो कि दिल्ली में खर्याने की तरफ से घुसने का मुख्या मार्ग है और अगर बताते हैं इस तरह से जो हैं देश के कई राज्यों में जो किसान हैं वो क्रिशी कानूनों को लेकर विरोध कर रहे हैं वो की गई है आप देख सकते हैं यहां पर जो आलादेकारी हैं वो रंडीती तेह कर रहे हैं कि किस तरह से जो आंदोलनकारी किसान हैं उनको किसी भी सूरत में जो है बॉर्डर पर के अंदर प्रवेश ना करने दिया जाए तमाम जो तैयारी हैं यहां पर की जारी है साथ या आप देख सकते हैं कि तमाम जो यहाँ पर दिल्ली पुलिस के जवान है उनको भी बीरीफ किया जा रहा है कि ट्राफिक पुलिस का इसमें क्या रॉल होगा साथ ही जो पुलिस कर्मी हैं किस तरह से जो है जो आरंदनकारी जो किसान है उनको बॉर्डर के अंदर प्रवेश ना करने दे जा इसको लेकर तमाम जो उनकी तैयारिया है वो की जारी है और कोशिक यह किसी भी तरीके से जो है किसान जो है वो बॉर्डर के अंदर ना घुसे इसको लेकर बैरीकेडिंग की गई है साथ ही वस्ता की गई है कि अगर किसी भी तरीके से किसानों के साथ में को जड़ब होती है तो उनको तितर बिदर करने के लिए वाटर केनन जो है उसका भी यहाँ पर प्रबंद किया गया है साथ ही जिस तरह से खबर ही आई है कि कुछ जगाओं से जो है किसान से एकड़ों की संक्या में ट्रॉलियों में भर भर कर आ रहे हैं उनको भी यहाँ पर रखा गया है ताकि वहनों को जो है आगे ना बढ़ने दिया है साथ है आप देख सकते हैं कि यह जो सामने रास्ता है एनिश नाइन यह हर्याना बाहदुर गड तमाम इन जगाओं से जो है दिल्ली पोईश करने का रास्ता है तो ऐसे में चपची पर वहाँ पर दिल्ली पुलिस की नजर है ताकि कोई भी इस तरह से कोरोना का प्रिकॉब जो है वो बढ़ रहा है उसमें ऐसे जो प्रदेशन है या गैदरिंग है उनको इजाजत नहीं दी जा सकती और इसी को लेके तमाम इंतिजाम किये गए इस दोरान जो दिल्ली से आसपास NCR के शेहर हैं उनमें जो मैट्रों का परिचारन होता है वूस को भी जो है सीमित कर दिया गया है ताकि जो किसान है आंदोलनकारी है वो किसी भी तरीके से बॉर्डर के अंदर प्रवेश ना कर पाए वीडियो चलिए ग्रिजनत के साथ जिदेन भाड़ी टीम ने भारतवर्ष दिल्ली